हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज मैं बनाने वाली हूँ एक कपड़े का belt, जो कि बनने के बाद बहुत ही क्यूट और बहुत ही प्यारा लग रहा है। belt बनाने के लिए मैंने यहाँ पे इलास्टिक लिया है, कपड़ा लिया है और एक लोहे का कड़ा लिया है। सबसे पहले हमें कपड़े को फैला लेना है और इस कपड़े से हम पाँच इंच चौड़ी पट्टी कट करेंगे। जो पट्टी यहाँ पे हम कट कर रहे हैं उसको हम कमर के अकॉर्डिंग कट करेंगे। तो जितनी भी कमर की लंबाई आ रही है उस लंबाई से हमें तीन गुना पट्टी निकालनी है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे डबल पट्टी निकाल ली। डबल पट्टी को निकालने के बाद बीच से मैंने इसको इस तरीके से स्टिच कर दिया है। अब हम इलास्टिक को कट करेंगे तो कमर के अकॉर्डिंग हमें इलास्टिक कट करनी है। कमर से हमें तीन इंच छोटा लेना है इलास्टिक को और दो इंच से ऊपर की लगभग मेरी लंबाई आ रही है कड़े की। तो मैंने यहाँ पे दो इंच और एक्स्ट्रा ले लिया है। तो टोटल मैंने यहाँ पे पाँच इंच छोटा लिया है कमर के अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पे पट्टी को फोल्ड करके उस पर इलास्टिक को रख करके ये देख रही हूँ कि हमें पट्टी पे सिलाई कितनी चौड़ी चलानी है। जितनी भी चौड़ी इलास्टिक है उसके अकॉर्डिंग ही हमें सिलाई करनी है, ढीला नहीं रखना है। तो यहाँ पे मैंने पट्टी को स्टिच कर दिया है। उसके बाद जो मेरा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको मैं कट करके निकाल दे रही हूँ। अब हम पट्टी को पलट लेंगे और पलटने के बाद इसमें इलास्टिक को हम तो बराबर सिलने की वजह से मेरा इलास्टिक जा नहीं रहा था तो मैंने रबड़ को पहले फोल्ड किया है और उसके बाद इसमें के अंदर मैंने डाला है इसको। पट्टी के अंदर डालने के बाद इलास्टिक को हमें अंदर की तरफ इस तरीके से करना है और उसके बाद इलास्टिक के ऊपर रख करके सिलाई चला देनी है। तकरीबन एक इंच कपड़ा मैंने छोड़ दिया है जिससे कि इसको फोल्ड करके स्टिच करने में आसानी रहे। इस तरीके से देखिए, यहाँ पे देखिए मैंने कपड़े को छोड़ दिया है, दोनों साइड में मैंने स्टिच कर दिया है। अब हमें कड़े को लेना है, उसके ऊपर इस तरीके से हमें लगाना है और कपड़े को फोल्ड करके यहाँ पे हमें सिलाई चला देनी है। इसी तरीके से दूसरे वाले साइड में भी करेंगे। और इस तरीके से आप देख सकती हैं हमारा belt बन के तैयार हो गया।
वीडियो आपको अगर पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।